3.0 का आगास हो गया है। आगास के साथ ही पीम नरेंदर मोदी एक के बाद एक बड़े फैसले लेते वे नजर आ रहे हैं। हाली में पीम नरेंदर मोदी ने किसानों को बड़ा तौफा देते वे पीम किसान सम्मान निधी योचना की सत्रवी किस्त की फाइल पर साइन के। तो वही अब पीम मोदी ने किसान महिलाओं के लिए कृषी की शेत्र में कृषी सखी योचना की शुरुवात कर दी है। खुद पीम मोदी की नई सरकार में कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान ने इसकी घोषना की है। गर उनके सशक्तिकरण के लिए क्रिश्वी सखी योचना की शुरुवात करने का एलान क्या है। आपको बता देश के बारा राज्यों में क्रिश्वी सखी कारेकरम की शुरुवात कर दी गई है। इन में गुजरात, तमिलाडू, उतरप्रदेश, मध्यप्रदेश, उडिसा, चोतिसगर, करनाटक, आंधरप्रदेश, जारखन, मिघाल्य, राजिस्थान, महराश्ट, शामिल है। आगे अन्य राज्यों में भी इस कारिक्रम की शुरुवात करी जाएगी। प्रदान मंत्री का संकल्प है कि तीन करोड लगपती दीदी बनाने का जिसमें से लगभग एक करोड लगपती दीदी बन चुकी है, दो करोड और बनानी है। उसी का एक बढ़ता रूप है क्रिशी सकी योचना। चोहान ने आगे कहा कि किसानों की सायता के लिए कई बहनों को प्रशुक्षन दे कर तयार किया गया है ताकि वो खेती में अलग-अला कामों के माध्यम से किसानों का सयोग कर सके और लगभग 60-80,000 रुपे तक की सालाना अत्रिक्त कमाई करें क्रिशी मंत्री शिवरा सिंग चोहान ने बताया कि क्रिशी सक्षियों को एग्री पेरा एक्स्टेंशन वोकस के रूप में इसलिए चुना जाता है क्योंकि वे गाउं की ही है और उन्हें खेती के बारे में जानकारी होती है क्रिशी सक्षियों को विभिन क्रिशी पदितियों के बारे में व्यापक प्रशिक्षन दिया जाता है जिससे वे साथी किसानों को प्रभावी ढंग से साहिता और मार्ग दर्श्रन देने के लिए अच्छी तरह से साहिता कर सकती है क्यार इस ख़वर में इतना ही इस ख़वर को लेकर आपकी क्यार आई है आपमें कमें सेक्षन में सरू बताईए